अगर आप इतिहास से लगाव रखते हैं और आप रोमांच के साथ रहस्य से पर्दा उठाना चाहते हैं, साथ ही में आप में ऐतिहासिक चीज़ों को जानने और उनके बारे में तरह तरह की जानकारियाँ पता करने की इच्छा है, तो आप Archeologist के रूप में अपना Career बना सकते हैं। इतिहास और भूगोल के रहस्यों से पटे भारत में इसके अच्छे आसार हैं। यहाँ पर अभी भी काफ़ी कुछ खोजा जाना बाकी है। हड़प्पा सभ्यता के बाद से भारत में ऐतिहासिक खोज न के बराबर हुई है और फिलहाल इतिहास संबंधित खोज को लेकर एक बड़ा वैक्यूम यहाँ बना हुआ है, जो बड़े-बड़े आइडियाज़ और क्रिएटिविटी का इंतज़ार कर रहा है। इसके साथ ही दुनिया भर में शोध के लिए archaeology के विद्यार्थियों की मांग है। पृथ्वी पर छपी पुरानी सभ्यता और संस्कृति का वैज्ञानिक दृष्टिकोण से अध्ययन करना व उनकी खोज करना archaeology कहलाता है। Archaeology में उस इतिहास के बारे में यह जानने की कोशिश की जाती है कि पुरानी सभ्यताओं में लोगों का रहन-सहन कैसा था, किस तरह की वस्तुओं का वो इस्तेमाल करते थे। अनुमान और पुरातन साक्ष्यों के आधार पर सभ्यता की रूपरेखा खींचने से लेकर तत्कालीन समाज और परिवेश के आकलन का काम भी एक Archeologist को करना होता है। साथ ही वह कार्बन डेटिंग और समय गणना का भी काम करता है। सभी तरह के ऐतिहासिक वस्तु या सभ्यता के वर्तमान से जुड़ाव और विकास के क्रम को निर्धारित करने की जिम्मेदारी भी एक Archeologist की होती है। अगर आप इस क्षेत्र में जाना चाहते हैं तो आपको बारहवीं कक्षा की परीक्षा इतिहास विषय के साथ पास करनी होगी। इसके बाद आप archaeology से संबंधित कोर्स कर सकते हैं। Archaeology में ग्रेजुएशन से लेकर पोस्ट ग्रेजुएशन तक के कोर्स होते हैं। Archaeology में diploma, bachelor, master of P H D पाठ्यक्रम उपलब्ध है, जिनमें प्रवेश के लिए अलग-अलग योग्यताएं निर्धारित की गई है। इससे जुड़े कोर्स देश के सभी प्रमुख विश्वविद्यालयों से किए जा सकते हैं। Master in conservation, preservation and heritage management और master in archaeology and heritage management जैसे कोर्स इस क्षेत्र में आगे बढ़ने की सीढ़ी हो सकती है। इसके अलावा आप historical archaeology, geo archaeology, archaeobotany, chronological, ethno archaeology, experimental archaeology, archaeometry जैसे कोर्स भी कर सकते हैं। एक बेहतरीन Archeologist अथवा म्यूजियम प्रोफेशनल बनने के लिए प्लीस्टोनिस्ट पीरियड अथवा क्लासिकल लैंग्वेज मसलन पाली, अपभ्रंश, संस्कृत, अरबियन भाषाओं में से किसी की जानकारी होनी चाहिए।
जो आपको कामयाबी के राह पर आगे ले जा सकती है। Archaeology न केवल दिलचस्प विषय है, बल्कि इसमें कार्य करने वाला प्रोफेशनल के लिए चुनौती से भरा क्षेत्र भी है। इन चुनौतियों से निपटने के लिए अच्छी विश्लेषणात्मक क्षमताएं, तार्किक सोचें, कार्य के प्रति समर्पण जैसे महत्वपूर्ण गुण जरूर होने चाहिए। कला की समझ और उसकी पहचान भी आपको औरों से बेहतर बनाने में मदद करेगा। Archaeology में कोर्स पूरा करने के बाद आपको जॉब के कई ऑप्शन मिलेंगे, जिनमें मुख्य रूप से भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग, नई दिल्ली राज्य में स्थित भारतीय पुरातत्व सर्वेक्षण विभाग, विभिन्न संग्रहालय, एन जी ओ और यूनिवर्सिटी, विदेश मंत्रालय का historical विभाग, शिक्षा मंत्रालय, पर्यटन विभाग, Indian Council of Historical Research आदि। यह एक ऐसा क्षेत्र है जहां पर आपको रोमांच और रहस्य के साथ अच्छी सैलरी भी मिलती है। अगर आपने किसी प्राइवेट सेक्टर में जाना चाहते हैं तो आप तीस से पचास हज़ार रुपये प्रति माह की जॉब आसानी से पा सकते हैं, जो अनुभव व आपकी खोज के साथ बढ़ती जाती है। वहीं सरकारी सेक्टर में सिलेक्ट होने पर आप जॉब प्रोफाइल के हिसाब से लाखों रुपए के सैलरी भी पा सकते हैं। हमारा वीडियो देखने के लिए धन्यवाद।